नमस्कार, POWER OF ONE NEWS में मैं जोया खान आप सभी का स्वागत करती हूँ। अब नजर डालते हैं आज की खास खबरों पर। NAGPUR में 21 सितंबर से दंदे फाउंडेशन द्वारा वॉइस ऑफ लिटिल मास्टर्स नामक गायन स्पर्धा का आयोजन किया गया है और इस गायन स्पर्धा में विदर्भ के कुछ जिलों का भी समावेश है। 21 सितंबर को चंद्रपुर से इस प्रतियोगिता की शुरुआत होने वाली है। इस स्पर्धा में 7 साल से लेकर 16 साल के बच्चे सहभागी होने वाले हैं, जिसकी जानकारी डॉक्टर दंदे द्वारा NAGPUR के प्रेस क्लब में एक पत्रकार परिषद में पत्रकारों को दी गई। इससे जुड़ी और भी जानकारियां इस पत्रकार परिषद में दी गई है। NAGPUR के गुलशन नगर जोन 3 में गुलशन पान पैलेस के आड़ में चल रहे अवैध हुक्का पार्लर पर छापामार कार्रवाई की गई है। गुलशन नगर जोन 3 में आने वाले गुलशन पान पैलेस के आड़ में चल रहे अवैध हुक्का पार्लर की गुप्त जानकारी जोन 3 के डीसीपी गजानन राजमाने को मिली, जिसके चलते जोन 3 के दस्ते और डीसीपी गजानन राजमाने द्वारा गुलशन पान पैलेस में छापामार कार्रवाई की गई, जिसमें हुक्का पार्लर चलाने वाले सहित सारे हुक्का के पोर्ट को हिरासत में लेकर गुलशन पान पैलेस के मालिक शाहिद अख्तर अली को गिरफ्तार किया गया है, जिससे 15,150 रुपए का माल भी बरामद किया गया है। कोराडी पुलिस स्टेशन अंतर्गत आने वाले सुरादेवी गांव में एक 3 साल के बच्चे की पानी में डूबकर मौत होने की घटना सामने आई है। जानकारी के मुताबिक मृतक 3 वर्षीय आर्यन राजेंद्र दूधबर्वे के घर के आगे एक मकान का कार्य चल रहा था, जहां एक पानी का गड्ढा बना हुआ था, जिसमें खेलते खेलते मृतक आर्यन जा गिरा और वहीं डूबकर उस 3 वर्षीय बच्चे की मौत हो गई। विदर्भ के यवतमाल में आने वाले घाटंजी कोट इलाके में भालू घुस जाने की जानकारी सामने आई, जिसे देखने के लिए लोगों की भारी भीड़ उमड़ पड़ी है और वन विभाग के कुछ लोगों की भी मौजूदगी देखी जा रही है। NAGPUR के गिट्टी खदान पुलिस स्टेशन अंतर्गत आने वाले जाफर नगर में कुछ दिनों पहले बच्चा चोरी की खबर सामने आई थी। जानकारी के मुताबिक जाफर नगर में खबर आई थी कि 3 बच्चे चोर जाफर नगर के घर में घुस गए और वह एक बुजुर्ग महिला के साथ मारपीट की। इस घटना से जाफर नगर इलाके में सनसनी फैली हुई है। NAGPUR के जामठा स्थित वीसीए स्टेडियम में 23 सितंबर को होने वाली भारत बनाम ऑस्ट्रेलिया का मैच देखने के लिए काफी लोग उत्साहित हैं। कहीं भारी मौजूदगी में लोग टिकट खरीदते हुए नजर आते हैं तो कहीं ऑनलाइन टिकट भी खरीदी जा रही है, ताकि लोग 23 सितंबर का मैच आसानी से देख सके और आराम से देख सके। लेकिन मौसम विभाग ने आशंका जताई है कि 23 सितंबर को भारी बारिश हो सकती है, तो कहीं ना कहीं मैच देखने आने वाले लोगों को भारी बारिश का सामना करना पड़ सकता है। NAGPUR के कुछ स्कूलों में स्कूली बच्चों के शरीर पर लाल रंग के चट्टे पाए जाने की जानकारी सामने आई है। ओंकार नगर और नरेंद्र नगर के एक स्कूल में ऐसे कुछ बच्चे पाए गए हैं जिनके शरीर पर लाल चट्टे दिखने लगे हैं। ये एक वायरस का प्रकार होने की आशंका जताई जा रही है। फिलहाल बच्चों को डॉक्टर के पास इलाज के लिए भेजा गया है, जहां डॉक्टर ने कुछ दिन स्कूल जाने से मना कर दिया है और उन बच्चों को एंटी एलर्जी की दवाइयां दी जा रही है।